हेलो 42, अभिवादन आपका Xzimer के इस नए वीडियो में। केसर को संस्कृत में कुमकुमादि और तेल को तैलम कहते हैं, अर्थात केसर व अन्य 20 से 26 जड़ी बूटियों के मिश्रण से बने तेल को कुमकुमादि तैलम कहा जाता है। सुंदरता हमेशा लोगों के लिए बहुमूल्य रही है, इसीलिए आयुर्वेद ने कुमकुमादि तैलम के रूप में हमें बहुमूल्य उपहार दिया है, जो हमारी सभी प्रकार की त्वचा संबंधी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में सक्षम है। तो कैसे खरीदे अपने लिए एक बेहतरीन कुमकुमादि तैलम ब्रांड, यही है इस वीडियो का विषय, जिसमें मैं बात करूंगा कुमकुमादि तेल का प्रयोग क्यों करना चाहिए, इसका उपयोग कैसे करें, कुमकुमादि तेल के उपयोग में किन बातों का रखें ध्यान और Best Kumkumadi Tailam ब्रांड कौन से हैं, ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। तो सबसे पहले बात शुरू करते हैं कि कुमकुमादि तेल का प्रयोग हमें क्यों करना चाहिए। दरअसल इसके इस्तेमाल का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इसमें किसी भी प्रकार के हानिकारक केमिकल नहीं होते। कुमकुमादि तेल में antioxidant, anti hyperpigmentation, moisturiser, antibacterial, anti inflammatory, anti microbial और नेचुरल सनस्क्रीन के गुण होते हैं। कम से कम 4 सप्ताह तक इसके इस्तेमाल करने पर आपके चेहरे से दाग धब्बे, fine lines, wrinkle, dark circle, sign of ageing, hyperpigmentation और किसी भी प्रकार के skin infection से आपको छुटकारा मिलता है। स्किन टोन लाइट होती है और स्किन टेक्सचर भी अच्छा होता है। इसको इस्तेमाल करना भी आसान है और आप इसका कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर परिणाम के लिए आपको इसका सोने से पहले इस्तेमाल करना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं कुमकुमादि तेल का उपयोग कैसे करें। रोज रात को सोने से पहले चेहरे से सारा मेकअप उतार लें और अपने चेहरे पर 4 से 6 बूंद गुलाब जल लगाकर सूखने का इंतजार करें। चेहरा सूखने के बाद 2 से 4 बूंद कुमकुमादि तेल हथेलियों पर रखें और अपनी उंगलियों से पूरे चेहरे पर लगाएं और चेहरे पर उंगलियों से 60 सेकंड के लिए मसाज करें। सुबह उठकर माइल्ड नेचुरल क्लेंजर से चेहरे को धुल लें। एक महीने के इस्तेमाल के बाद आपको फर्क जरूर नजर आएगा। और आइए अब बात करते हैं कि कुमकुमादि तेल के उपयोग में किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। कुमकुमादि तेल का इस्तेमाल तो वैसे सभी प्रकार की त्वचा पर किया जा सकता है, पर सेंसिटिव स्किन वाले लोगों को इस्तेमाल करने से पहले पैच टेस्ट जरूर करना चाहिए, क्योंकि इसमें मिली कई सारी हर्ब्स की वजह से आपको एलर्जी हो सकती है। इसके अतिरिक्त कुमकुमादि तेल के उपयोग से कोई दुष्प्रभाव नहीं होता, इसलिए आप जब तक चाहें लंबे समय तक इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। सूखी त्वचा वाले लोगों के लिए तो कुमकुमादि तेल एक वरदान है।
वहीं अगर आपकी स्किन टाइप ऑयली है तो आपको कुमकुमादि तैलम की एक या दो बूंदें चेहरे पर लगाने के बाद दो घंटे तक छोड़ देना चाहिए और उसके बाद अपने चेहरे को धुल लेना चाहिए। एक्ने प्रोन और बच्चों की त्वचा पर कुमकुमादि तैलम का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसको बनाने के लिए केसर का प्रयोग होता है, इसलिए अगर आप इसका इस्तेमाल दिन में करते हैं तो आपको टैनिंग की समस्या होने का खतरा रहता है, इसीलिए दिन में आपको इसके इस्तेमाल से बचना चाहिए। कुमकुमादि तैलम त्वचा संबंधी सारी समस्याओं को खत्म कर सकती है, लेकिन अगर आप यह सोचें कि इसके इस्तेमाल से आप गोरे हो जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल संभव नहीं है। कुमकुमादि तेल के उपयोग के बाद आपको किसी भी प्रकार के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स का उपयोग नहीं करना चाहिए और अगर आप इसका फायदा जल्दी पाना चाहते हैं तो आपको कुछ दिनों के लिए अपने मेकअप प्रोडक्ट से दूरी बनाकर रखनी चाहिए, जिससे आपकी स्किन फास्टिंग हो सके और कुमकुमादि तैलम की औषधियां आपकी त्वचा में अवशोषित होकर ज्यादा फायदा जल्दी दिखा सकें। और आइए अब बात करते हैं Best Kumkumadi Tailam ब्रांड्स के बारे में। आज के इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने बाजार में बिकने वाले ब्रांड्स को दो कैटेगरी में रखा है। कैटेगरी टू में मैंने ऐसे ब्रांड्स को शामिल किया है जिन्होंने अपनी पूरी इंग्रेडिएंट लिस्ट नहीं लिखी है अथवा इन ब्रांड्स की इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक केमिकल मिला हुआ है। तो कैटेगरी टू में सबसे पहला ब्रांड है Avnii Organics का कुमकुमादी ऑयल। कंपनी ने इंग्रेडिएंट लिस्ट ही नहीं लिखी। इसके बाद AVS Kottakal Kumkumadi Tailam को बनाने के लिए कंपनी ने चौदह अलग अलग इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है। कंपनी ने ये कैसे किया ये तो वही बता सकते हैं। इसी तरह Basic Ayurveda Kumkumadi Tailam को बनाने के लिए पांच इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। Inveda Kumkumadi Tailam बारह अलग अलग इंग्रेडिएंट से बना है। इन नेचर ने अपने Kumkumadi Ayurvedic blend facial oil को बनाने के लिए सिर्फ पांच इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है। ऐसा कमाल इन्होंने कैसे किया ये तो यही बता सकते हैं। और आइए अब आपकी मुलाकात कराते हैं कॉस्मेटिक इंडस्ट्री के अमिताभ बच्चन यानी कामा आयुर्वेद के कुमकुमादि तैलम से। Kama Ayurveda Kumkumadi miraculous beauty and fluid Ayurvedic night serum को बनाने के लिए सिर्फ बारह इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। ब्रांड का नाम तो बहुत बड़ा है, पर इन्होंने जो करिश्मा किया है वह कमाल है। सिर्फ बारह इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया और कुमकुमादि ऑयल बना दिया। इसके बाद नाम आता है खादी ऑर्गेनिक kumkumadi Tailam, जिसमें सिर्फ तेरह इंग्रेडिएंट्स हैं। Khadi Global Royale Kumkumadi Tailam treatment को बनाने के लिए कंपनी ने सिर्फ तेरह इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। Luxura Sciences Kumkumadi Tailam को बनाने के लिए कंपनी ने कितने इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है ये तो नहीं बताया, लेकिन उन्होंने इंग्रेडिएंट लिस्ट में ये लिख रखा है कि छब्बीस अलग अलग इंग्रेडिएंट यूज किए गए हैं।
वहीं La Organo Kumkumadi oil enriched with 24 K gold dust को बनाने के लिए ढेर सारे तेलों का इस्तेमाल किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कुमकुमादि तेल को बनाने के लिए बेस ऑयल के तौर पर तिल या आलमंड ऑयल का इस्तेमाल होता है। इतने प्रकार के तेलों का विवरण किस ग्रंथ से कंपनी ने खोजा है वह तो मुझे बिल्कुल पता नहीं। मेरी तो इस ब्रांड को यही सलाह होगी कि घोड़े के बाल, भालू के नाखून और नाव की कील भी मिला देते तो शायद तांत्रिक प्रक्रियाओं में भी इस ऑयल का प्रमुखता से इस्तेमाल हुआ होता और इसको बनाने के लिए आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस का भी इस्तेमाल किया गया है। मोजर नेचुरल कुमकुमादी ऑयल को बनाने के लिए सात इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल हुआ है और पतंजलि तेजस तैलम को बनाने के लिए अलग अलग इंग्रेडिएंट्स के साथ आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस और टीबीएचक्यू भी बाबा जी ने मिला रखा है। बाबा जी के इस तैलम ब्रांड को मैं किस कैटेगरी में रखूं मुझे तो खुद भी पता नहीं, पर मुझे लगता है कि इस ब्रांड में थोड़ी सी कमी रह गई है। अगर इसमें गौमूत्र और मिला दिया जाता तो शायद यह ब्रांड नियोमी कैम्बल को एंजेलिना जोली बना देता। इसके बाद नाम आता है मात्रा आयुर्वेदिक कुमकुमादि स्किन लाइटनिंग ऑयल का। बनाने के लिए नौ इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं। पैसन इंडल्ज कुमकुमादि ऑयल को बनाने के लिए सोलह अलग अलग हर्ब्स कंपनी ने इस्तेमाल किया है। वहीं सीसा नेचुरल कुमकुमादि तैलम को बनाने के लिए पंद्रह ingredient, the Body Avenues Kumkumadi oil enrich with gold dust को बनाने के लिए चौदह इंग्रेडिएंट, ट्राइब कॉन्सेप्ट 24 के कुमकुमादि तैलम को बनाने के लिए पंद्रह इंग्रेडिएंट, वासु कुमकुमादि तैलम को बनाने के लिए सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट और Vayam Ayurveda Kumkumadi skin restoring night serum को बनाने के लिए कंपनी ने सिर्फ नौ इंग्रेडिएंट मिलाए हैं। ये सभी ऐसे ब्रांड हैं जिन्होंने अपनी इंग्रेडिएंट लिस्ट ही पूरी नहीं लिखी, लेकिन यह लिखने में कोई कसर नहीं छोड़ी है कि इन ब्रांड्स में किसी भी प्रकार के कोई टॉक्सिन्स नहीं मिले हैं। कंपनियों की बातों पर भरोसा करना तो ऐसा ही है जैसे कंगना राणावत के मुंह से रिया चक्रवर्ती और उद्धव ठाकरे की प्रशंसा सुनना। आप यह जान लें कि कुमकुमादि ऑयल को बनाने के लिए कम से कम 20 और अधिकतम 26 इंग्रेडिएंट की आवश्यकता होती है और इंग्रेडिएंट लिस्ट जब पूरी न लिखी हो तो किस ब्रांड ने क्या भांग धतूरा मिलाया है इस बारे में बता पाना लगभग असंभव है। आप इन ब्रांड्स के साथ क्या करेंगे मुझे भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आइए अब बात करते हैं कैटेगरी वन के ब्रांड के बारे में। इसमें कोई संदेह नहीं है कि कैटेगरी वन में मैंने जिन ब्रांड को शामिल किया है उसमें किसी भी प्रकार के टॉक्सिक इंग्रेडिएंट्स की मिलावट नहीं है। तो सबसे पहले बात नंबर फाइव के ब्रांड की करते हैं। नंबर फाइव पर मैंने रखा है कामधेनु कुमकुमादि तेल को। कामधेनु के इस ब्रांड को मैंने नंबर फाइव पर इसलिए रखा है क्योंकि इसको बनाने के लिए तेईस इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं। ब्रांड अच्छा है, पर इससे भी अच्छे और सस्ते ब्रांड आज भारतीय बाजार में उपलब्ध हैं। आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सभी ब्रांड्स को खरीदने के लिए मैंने परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं soul flower pure and natural Kumkumadi night beauty elixir with precious oil of saffron and almond का।
हम में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मिठाई से ज़्यादा डिब्बे पसंद हैं और अगर आपको भी डिब्बे ज़्यादा अच्छे लगते हैं तो आप इस ब्रांड को खरीद सकते हैं। यह कुमकुमादि तेल इतना महंगा क्यों है, इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं। अगर आपकी पॉकेट इस ब्रांड को खरीदने से हल्की नहीं होती तो आप इस ब्रांड को बेशक खरीद सकते हैं और इसकी शुद्धता को लेकर शंका करना निरर्थक है। अब बात करते हैं नंबर थ्री के ब्रांड की। नंबर थ्री पर मैंने रखा है blue nectar Kumkumadi radiance glow night serum और नंबर टू पर है व्यास कुमकुमादि तैलम। इन दोनों ब्रांड्स को बनाने के लिए 26 इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल किए गए हैं, टॉक्सिन्स कोई नहीं है और इनका इस्तेमाल आप चाहें तो कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं नंबर वन के ब्रांड के बारे में, जो है औरावैदिक कुमकुमादि ऑयल। औरावैदिक का यह ब्रांड नंबर वन पर अपनी कई खूबियों के कारण है। पहला, इसकी साफ साफ इंग्रेडिएंट लिस्ट, जिससे आपको यह पता चलता है कि कौन सा इंग्रेडिएंट कितनी मात्रा में मिला है। साथ ही यह भारतीय बाजार में उपलब्ध सबसे अच्छा और सबसे सस्ता कुमकुमादि तैलम ब्रांड्स में से एक है। किसी भी प्रकार के हानिकारक केमिकल से मुक्त इस ब्रांड को आपको बेफिक्र होकर इस्तेमाल करना चाहिए और खरीदने के लिए आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए परचेज लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो के अंत में मेरा आपसे यही अनुरोध है कि खुशियां बांटने से बढ़ती हैं, ये बात तो आप जानते ही होंगे, और आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे खुशी होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय या कोई प्रश्न यदि हो तो मुझे कमेंट के माध्यम से प्राप्त होगी। इस वीडियो से जुड़ा डिस्क्लेमर यह है कि किसी भी ब्रांड की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाना मेरी प्राथमिकताओं में से नहीं है। मेरा उद्देश्य सिर्फ कंपनियों द्वारा लिखे गए इंग्रेडिएंट्स की जांच परख करके अपने सब्सक्राइबर को सही जानकारी देना है। और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो समय और बुद्धि का उपयोग किया उसके लिए आपको सहस्त्र धन्यवाद। नमस्कार।